भोजपुरी क्वीन आमरपाली दुबे आज किसी पहचान की महताज नहीं है। आमरपाली ने अब तक कई सुपहित भोजपुरी फिल्में दी हैं। वही इन दिनों आमरपाली अपनी आने वाली फिल्म दाग एगो लांचन को लेकर लगातार सुर्खियों में बनी हुई इस फिल्म में उनकी साथ भोजपुरी एक्टर रितेश पांडिय, विक्रान सिंग, राजपूत और रक्षा गुपता लीड रोल प्ले करते नजर आएंगे। आमरपाली की फिल्म दाग एगो लांचन कल यानी 24 फरवरी को रिलीज हो रही है। औल ओवर इंडिया होगी र हविस्तर पर रिलीज हो है। फिल्म 24 फरवरी को आल ओवर इंडिया रिलीज होगी। फिल्म का प्रदर्शन देश भर के 50 से अधिक सिनिमा घरों में होगी। यह फिल्म मुंबई के मल्टी प्लेक्स कार्निवल मूवी स्टार गोरेगाउं में भी लग रही है। फिल्म में आमरपाली दुबे आज किसी पहचान की महताज नहीं है। आमरपाली ने अब तक कई सुपहित भोजपुरी फिल्में दी हैं। वही इन दिनों आमरपाली अपनी आने वाली फिल्म दाग एगो लांचन को लेकर लगातार सुर्खियों में बनी हुई है। इस फिल्म में उ पितेश पांडिय और विकरान सिंग राजपूर की फिल्म दाग एगो लांचन समाज के ज्वलंत मुद्दे और उसके प्रभाप पर बनी है। फिल्म का ट्रेलर हाल ही में रिलीज हुआ है जिसे दर्शकों ने खूब पसंद किया था। फिल्म के ट्रेलर के बाद से ही दर प्रिष्टों के उझे दोर को लेकर है जिसमें परिवार में बिखराव की स्थिती पैदा हो जाती है। लोग भी आएंगे नजर। मालूम हो की फिल्म दाग एगो लांचन में मुख्य भूमिका में भोजपुरी क्वीन आमरपाली दुबे, सुपरस्टार रितेश पांड डॉक्टर संदीप उजवल, सुशान्त उजवल, गीतका रोमजा, चायांकन मनोज कुमार सिंग है।